नमस्कार मित्रों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब लोग? कमेंट में आपको क्या लिखना है वो बार बार तो बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना। आज का लॉस प्रॉफिट लिखना है दोस्तों, क्योंकि लिखने से क्या होता है, सबकॉन्शियस माइंड में फीड होता है कि लॉस किए प्रॉफिट किए। आज मेरा दिन ना, मतलब सबका दिन मुझे लग रहा है ऐसा था कि मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, आज का दिन मेरे लिए सबसे बेहतरीन दिन इसलिए हुआ क्योंकि मेरा एमटीएम ऐसे था। सबसे पहले आप लोगों को याद होगा कल वाली वीडियो में अगर देखे होगे तो मेरे पास 1800 क्वांटिटी निफ्टी का पुट था। 1800 क्वांटिटी निफ्टी का पुट था दोस्तों, वो मेरे को खुलते ही देता है करीब करीब साठ हजार से सत्तर हजार के लॉस में वो ओपन होता है, क्योंकि आज मार्केट 100 पॉइंट गैप अप खुला। लेकिन फिर वो काटने के बाद मेरा मन बार बार पुट में था। देखिए मैं कल भी पुट ले गया था, मेरी एनालिसिस मैं कल से या परसों से आपको चिल्ला रहा हूं, अगर आप यूट्यूब की वीडियोज पर देखोगे मैं एक बार आपको दिखा दे रहा हूं। अच्छा चलो आप लोगों को देख लेना कि वहां पर मैंने लिखा है बियर्स are back, और मैंने इसका लॉजिक भी आपको दिया था। एक तो यार ये जो क्रिसमस वाली चीज है ना, ये हर साल आती है अगर आप लोग मार्केट में हो। दूसरी चीज, थोड़ी सी गवर्नमेंट या हेल्थ मिनिस्ट्रीज ने थोड़ी मीटिंग की है कोविड के आउटकम्स को लेकर। और तीसरी चीज, जो मिड कैप के अंदर इतना बड़ा मार्केट मूवमेंट दिया था, वो भी मार्केट थोड़ा सा फॉल होना मांगता था, क्योंकि आरएसआई अगर आप एस एन पी 500 का देखोगे तो बयासी पे चल रहा है यूएस मार्केट का, तो हो सकता है रात को यूएस मार्केट के अंदर भी थोड़ी सी सेलिंग आए। अब हुआ क्या कि पहले तो मैं एग्जिट करके कॉल लिया, ठीक है, फिर कॉल में लॉस होने लगा, फिर पुट लिया उसमें लॉस, लास्ट में जो मार्केट ने मूवमेंट दिया तो मेरा पैसा बस उसी में बना है, नहीं तो आज मैं अल्टीमेटली चार से साढ़े चार लाख रुपए के लॉस में होता दोस्तों। अब आइए आज आपको पोजीशन दिखाते हैं। पोजीशन को सिर्फ दोस्तों आप इसलिए लीजिएगा कि भैया ट्रेडिंग करने वाले गुरु ही अगर आपको सिखा रहे हैं तो ही अच्छा है, क्योंकि यूट्यूब पे तो बहुत भतेरे चैनल पड़े हुए हैं। भाई मैं अगर आपको अपना लॉस प्रॉफिट नहीं दिखाऊंगा, आप उसको नहीं समझोगे तो आपको लगेगा कि ये सब मजाक ही है। बता रहा हूं, ट्रेडिंग से बड़ा इमोशनल गेम कोई नहीं है। एक रात में आपको लगेगा कि आप दुनिया के राजा हैं और अगली सुबह आपको लगेगा कि आप दुनिया के सबसे बड़े भिखारी हैं। ये होता है swing of mind during trading. तो ट्रेडिंग के अंदर आसान चीजें तो नहीं है भैया। और अगर आप ये प्रॉफिट लॉस देखकर ये सोचते हो कि सौरभ भाई आप प्रॉफिट कर रहे हो कांस्टेंट तो मैं भी करने लगूंगा, गलत है। मेरा काम सिर्फ सिखाना है। और जो जैन 2024 से बैच चलने वाला है 1 जनवरी से, उसमें रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कूपन कोड यूज करो लर्न, अपने परिवार का हिस्सा बनो फ्लैट 50% ऑफ पर। और ये कोर्स सिर्फ लर्निंग पर्पज के लिए, जहां पर आपको A to Z option bank सीखने को मिलेगा मेरे साथ। अब आइए आपको पोजीशन दिखाते हैं। तो देखिए भाई साहब, ऊपर से चलिएगा तो ऊपर से आ जाइए। मैंने आज ना बहुत चीजें ट्राई की। The first thing is कि ग्रेफीसेट को मैंने बेचा, एक आईपीओ अलॉट हुआ था मुझको, लेकिन उसने मुझे लॉस दिया। औरो फार्मा का मैंने कॉल लिया, उसमें थोड़ा सा दिक्कत हो गया। बैंक निफ्टी का पुट लिया, बहत्तर हजार उसमें प्रॉफिट हुआ। बैंक निफ्टी का सैंतालीस पाँच सौ का पुट, उसमें लॉस हो गया। मतलब लॉस प्रॉफिट। फिर देखो एक कॉल में लॉस, ठीक है, फिर एक पुट में लॉस। अब आप, आप, आप देखो, ये देखो, ये वो चीज है ट्रेडिंग ना भैया कि आपको होने के बाद पता चलता है कि क्या हुआ। ये देख रहे हो तीन लाख उनतीस हजार का लॉस है, कितना, अड़तालीस हजार की पुट। अभी पांच सौ बावन में चल रही, मैंने बेचा इसको अस्सी अस्सी नब्बे रुपए में। सोचो पांच सौ बावन, अगर मैं इसी को होल्ड करता ना तो चालीस पचास लाख रुपए मेरे पास होते। बहुत लंबी क्वांटिटी, दस दस हजार क्वांटिटी थी मेरी। अब देखो उसके बाद जो भी हुआ छोड़ो हटाओ, नेट प्रॉफिट आप देखो एक लाख छिहत्तर हजार तीन सौ एक रुपए है। थोड़ा सा मैं इसको रिफ्रेश कर दे रहा हूं और रिफ्रेश करने के बाद आप देख लो ऑर्डर बुक बहुत सारे लोग मांगते हैं, दबा के ओवर ट्रेडिंग हुई है, ये देख लीजिए, इसमें कोई छुपने वाले वाली बात नहीं। 500 प्लस ऑर्डर्स पंच हुए हैं, आपको भी पता है ओवर ट्रेडिंग है तभी इतने सारे ऑर्डर हैं। तो ऑर्डर मैं इसलिए बता देता हूं ताकि उन ऑर्डर्स को आप देखकर थोड़ा रियलाइज कर पाओ कि हाँ यार ट्रेडिंग आसान जॉब तो नहीं है। लेकिन हाँ, जो मुझे खुशी इस बात की है कि अगर आप देखोगे ना तो मेरा जो मैक्सिमम चीज था कॉल में पुट में हर जगह प्रॉफिट हुआ। It means कि लेवल्स अगर आप देखोगे तो मेरा जो व्यू था वो एकदम कंप्लीटली शिफ्टेड था कि भैया पुट चलेगा चलेगा। अब कल की बात करते हैं, यहां से शुरू है, कल की बात कर लेते हैं कि कल कैसा काम मार्केट करने वाला। देखो एकदम क्लियर बात बता रहा हूं अभी ना, आप देखो जो कल मैंने आपको डिस्कशन किया था उस डिस्कशन को पहले देखो। कोई नई चीज, कोई नया कुछ है, आप वीडियो जाके चेक करना, कुछ नया मैंने यहां पर किया होगा तो चैनल अनसब्सक्राइब कर देना, कमेंट मत करना। अड़तालीस एक सौ बासठ का लेवल कल भी लगा था, आज भी लगा है, सेम डिट्टो मार्केट वहां से गिरा। फिर मार्केट में मैंने पुट लिया, पुट गया प्रॉफिट, फिर यहां पर मैंने पुट लिया, वो लॉस हो गया, वही जो तीन लाख वाला है। फिर पुट में थोड़ा बहुत प्रॉफिट, कॉल में थोड़ा बहुत प्रॉफिट, एंड अगेन जो बड़ा प्रॉफिट मेरा हुआ, जो चार साढ़े चार लाख का लॉस था दोस्तों मेरा, वो दो दो लाख के प्रॉफिट में भी आपको दिख रहा है एक लाख छिहत्तर हजार, वो सिर्फ इसकी वजह से हुआ। तो अब आपके दिमाग में एक बहुत बड़ा सवाल आ रहा होगा कि सौरभ भाई अब कल के लिए क्या करें, ठीक है, सभी लोग के दिमाग में आ रहा होगा कल के लिए क्या करें। तो कल के लिए करने से पहले कुछ चीजें समझते हैं। आ जाओ, कल है निफ्टी की एक्सपायरी, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग बैंक निफ्टी को यहाँ पर देखते हैं डे वाइज टाइम फ्रेम पे। अब देखिए डे वाइज टाइम फ्रेम पे अगर आप निफ्टी को यहाँ, बैंक निफ्टी को यहाँ पर देखेंगे तो बैंक निफ्टी ने क्या किया है, जस्ट एक मिनट में बता दे रहा हूं कि जो भी यहां पर एक्युमुलेशन जोन था, जितने भी बायर थे, जो भी एक्युमुलेट करके मार्केट के अंदर प्रॉफिट लिए थे, अगर उन्होंने नहीं बुक किया होगा तो आज मार्केट ने उनको बाहर निकाल दिया। तो जब मार्केट इनको बाहर निकाल दिया है तो अगला मूवमेंट मार्केट का कैसा होगा वो समझिए।
अब सबसे बड़ी जो सिचुएशन है वो सिचुएशन है कि जो मीटिंग होगी हेल्थ मिनिस्टर्स की या जो मीटिंग में कोविड के आउटकम है वो कैसे आते हैं। तो सिंपल सा बात है कि मैं आपको एक मोटा मोटा ओवरव्यू दे देता हूं मार्केट का। तो लेवल्स को हम लोग यहां पर मार्कआउट करेंगे। यहां पर मैं इसको वन आवर टाइम फ्रेम पे ले जाऊंगा। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखिए मार्केट के अंदर सैतालीस एक सौ चौवन के आसपास मार्केट ने सपोर्ट बनाया है। तो अब कल शॉर्ट तभी करना है किसी भी हाल में, तभी हमें बियरिश व्यू बनाना है जब मार्केट अपने लक्ष्मण रेखा के नीचे जाएगा। तो लेवल वन क्या मार्क करना है अपन को, लेवल वन। देखिए दोस्तों, अगर आप सच में किसी के वीडियो से प्रॉफिट करते हो ना, अगर मेरी वीडियो से आपको कुछ भी इनपुट मिलता है, अगर आपको लगता है कि सौरभ भाई ये सही चीज़ है, आप जो लॉस प्रॉफिट दिखा रहे हो और जो मोटिवेट कर रहे हो हमको और जो सच्चाई दिखा रहे हो, तो प्लीज़ मेरे लिए कमेंट करना, क्योंकि ये आपके लिए फ्री है। लेकिन उससे मेरा इतना मोटिवेशन बढ़ जाता है कि हाँ मैं ट्रांसपेरेंसी के साथ अपने व्यूअर्स के साथ आऊँ और जो मैं बोलूँगा उस पर वो लोग अमल करेंगे। मैंने मना किया है आपको, काफ़ी सारी चीज़ें मना किया है करने को, तो उससे पैसा बन रहा होगा। अब आओ लेवल वन की बात कर लेते हैं कि अगर मार्केट सैतालीस एक सौ पचास के नीचे एक्युमुलेट होकर नीचे जाता है तो यहाँ पर एक बियरिश साइड की पोजीशन बनाई जा सकती है। बियरिश मतलब कि आप समझ गए होंगे बियरिश मतलब क्या होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मेरी बातों को सुनना है, एग्जैक्ट कॉपी करना है, आप अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन करो। मैं सिर्फ एक ब्रॉडर व्यू मार्केट का आपको यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। टारगेट कहाँ तक हो सकता है? टारगेट हो सकता है छियालीस आठ सौ तक का, और 25 दिसंबर तक मैंने बोला है कि एफ आई आई छुट्टी पे है, सेलिंग करेंगे, ले जाएंगे पैसा, और ये भी टारगेट आपको देखने को मिल सकता है छियालीस चार सौ तक अगर मार्केट के अंदर सेलिंग कंटिन्यू हुई, एंड छियालीस चार सौ will be last level. इसके बाद फिर सेलिंग पॉसिबल होना इम्पॉसिबल सा है इस पर्टिकुलर इस साल तक का, मुझे लगता है कि लो रहेगा। हाँ, अगर देखो कोई ऐसा पेंडेमिक आ रहा है, ठीक है, मान लो कोविड बैक हो गया, कोविड को अनकंट्रोल्ड या कोई न्यू वेरिएंट आ गया, तो ऐसी स्थिति में ना कोई प्रेडिक्शन काम करता है दोस्तों, ना कोई एस्ट्रोलॉजी काम करती है, ना कोई भक्ति काम करती है। काम करता है तो सिर्फ एक काम करता है कि आपका अपना ट्रस्ट सेटअप पे और, और सेटअप के अंदर आप कैसे पैसा कमाओगे। तो ये छियालीस चार सौ का लेवल अगर सब कुछ सही रहा तो लास्ट होगा। अब ऊपर के डायरेक्शन में क्या कर सकते हैं, तो देखो ऊपर के डायरेक्शन में सोचने के लिए दो चीजें हैं। मार्केट ने दो गैप आज फिल कर दिया है। अब यहां से मैं एक काम कर लेता हूं, इसका कलर पहले मैं चेंज कर लेता हूं। ओके, इसको मैं वाइट कर दे रहा हूं और मैं दो गैप मेरा फिल हो चुका है। अब ये तीसरा गैप मैं फिल करने का यहाँ पे प्लान करूंगा, ठीक है। ये हो गया मेरा लेवल। एक बार माउस दीजिएगा सर, तो जस्ट वेट वन मिनट। तो एक बार माउस से अच्छा चलता है क्योंकि ऐसे नॉर्मली वर्क नहीं करता है, पेन से ना आपका नॉर्मली लेवल्स नहीं निकलेंगे। Just give me one minute. चलो यहाँ आ जाते हैं, ठीक है। और एक बार मैं आपको फिब लगा के दिखा भी देता हूँ। तो मेरा ये बाइंग लेवल है, और ये मेरा टॉप लेवल है। एक मेरे पास ये हो गया, this is my point five percent का लेवल, ठीक है। तो एक तो तरीका ये है कि अगर आपको इसको लेकर सोचना है तो मैंने क्या बोला कि छियालीस हजार का ये जो लेवल है, छियालीस आठ सौ, छियालीस चार सौ, अगर ये आना है मार्केट के अंदर तो देखो तभी आ सकता है जब यहाँ पर फर्दर सेलिंग होती रहे, होती रहे, होती रहे। क्योंकि देखो जो बायर नीचे से उठा रहे मार्केट के, उनके पास अभी भी बहुत मौका है, वो पैसा झोंक सकते हैं अपना। तो अगर पेंडेमिक सिचुएशन नहीं आती है, कुछ ऐसा इश्यू नहीं होता है, ठीक है, तो आप देख सकते हो कि मार्केट के अंदर यहां से नीचे आना थोड़ा इम्पॉसिबल है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो मार्केट के अंदर ऐसा कुछ बन जाता है कि छियालीस चार सौ के नीचे मार्केट आने लगता है, तो फिर ये वाले भागेंगे तो पैंतालीस सात सौ पचास के भी लेवल आपको देखने को मार्केट के अंदर मिल सकते हैं, बड़े टारगेट्स मैं आपको दे रहा हूं। और अगर आप इंट्राडे की बात करोगे सौरभ भाई इंट्राडे में हम बुलिश कब हो, तो ठीक है आज का ही देख लो। अगर आज का सपोर्ट अच्छा खासा मिलता है मार्केट में, ठीक है, अगर मान लीजिए आज का सपोर्ट अच्छा खासा है, मैं मान लेता हूँ ये ट्रू सपोर्ट है, ये वाला जो लाइन है, if this is true support, ठीक है, then this will be the my level to go long. क्या लेवल रहेगा, this is level. Okay, इसको डिलीट कर देता हूं अब, ओहो ये डिलीट कर देता हूं अब, ठीक है, हो गया सर, पकड़िए। तो अगर मुझे लॉन्ग जाना है दोस्तों, तो लॉन्ग जाने के पीछे कंडीशन क्या रहना चाहिए कि जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर नहीं निकलेगा। ये लेवल कौन सा है एक बार चलो मिला लेते हैं इस लेवल को। ये लेवल आपका है मोटा मोटी मान के चलिए सैतालीस आठ सौ साठ का। तो लेवल नंबर टू जो आपको नोट डाउन करना है, लेवल नंबर टू जो आपको नोट डाउन करना है वो नोट डाउन करना है सैतालीस आठ सौ साठ का लेवल। अगर इसके ऊपर मार्केट मान लो कल के दिन निकल गया, कोई भी चीज हो, मान लो फ्लैट खुलता है, गैप डाउन खुलता है और सैतालीस आठ सौ साठ के ऊपर मार्केट निकल गया ना दोस्तों, तो फिर आप मान के चलना कि फिर से रैली जो आपको अभी देखने को मिली थी वो कंटिन्यू होगा और ये सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक रिट्रेसमेंट होगा। ये सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक रिट्रेसमेंट होगा। इसको सपोर्ट बना के मार्केट फिर से नए हाई पे जाएगा। तो यहां पर सिचुएशन कॉम्प्लिकेटेड इसलिए हो रही है क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो ना चाहते हुए भी आ रही हैं, जो न्यूज आ रही हैं, जो पेंडेमिक के न्यूज आपको मार्केट के अंदर सुनने को मिल रहे हैं। कुछ चीजें ऐसी हैं जो मार्केट के अंदर भी नहीं दिख रही हैं। अब जैसे दो तरीके के कि या तो ये रिवर्सल का साइन है, रिवर्सल का साइन हम कब मानेंगे, जब मार्केट इसको कल ब्रेक कर देगा तो मान लो पुट चलेगा। रिट्रेसमेंट का साइन कब है, जब मार्केट कल इस लो को होल्ड करके सैतालीस आठ सौ 60 के लेवल को ब्रेक कर दे। अब इससे ज्यादा क्लियर कट चीजें तो भाई क्या ही मैं आपको बता सकता हूं, ठीक है। सेम जो स्टेटस यहाँ पर है वही स्टेटस आप कॉपी कर लेना निफ्टी में, बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी इस वजह से दोस्तों मैं नहीं बना रहा हूं। हाँ, प्रॉफिट मैं आपको जो अकाउंट डेली दिखाता हूँ वही अकाउंट का प्रॉफिट है। वैसे तो प्रॉफिट मैंने बहुत बड़े बड़े भी किए हैं, बट ठीक है, वो आपसे उसका कोई मैटर नहीं है। बस छोटी छोटी चीजों को आप याद रखो, कैसे काम होता है, कैसे चीजें चलती हैं, उस हिसाब से चीजों को आप करो। अब मैं कल के लिए इस अकाउंट में कोई भी टीएसटी नहीं ले गया हूं। सो चलो देखते हैं कि अब कल क्या होता है। कल गैप डाउन खुलता है, गैप अप खुलता है। आप लोग का प्यार मोहब्बत ऐसे बना रहे। और कुछ लर्निंग अगर आपको चाहिए, if you want कि भाई सौरभ ये वाला चीज़ पर डिस्कस करो या इस वाले चीज़ पर डिस्कस करो, तो कमेंट सेक्शन में बताना, मैं वीडियो बना दूंगा। Thank you, love you all, जय श्री राम।